नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India, मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। प्रमोशन में आरक्षण पर अखिलेश यादव ने u-turn ले लिया है। दरअसल बीते कई सालों की बात करें तो यहां पर samajwadi party आरक्षण का विरोध करती हुई आई थी, क्योंकि बसपा के समय में आरक्षण दिया जाता था, उस पर सड़कों पर जमकर हंगामा भी देखने को मिलता था। लेकिन अब 2022 की तैयारी में अखिलेश यादव ने u-turn ले लिया है। सबसे बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि आखिरकार ये u-turn क्यों लिया गया है, क्योंकि आप तक पूरी जानकारी पहुंचा रहे हैं। आरक्षण बचाओ संघर्ष समिति अखिलेश यादव से मिली है और ऐसे में उन्होंने मांग की है कि संसद में ये बिल पास कराया जाए, आरक्षण दिया जाना चाहिए, इस पर प्रमोशन भी मिलना चाहिए। इसके चलते यहाँ पर अखिलेश यादव ने इस बात का जिक्र भी कर दिया है कि हम इसके समर्थन में हैं और आने वाले समय में पूरी कोशिश की जाएगी दलित समुदाय को साधने की कोशिश दरअसल समाजवादी पार्टी कर रही है। सबसे बड़ा सवाल नेहा यहाँ पर यह खड़ा हो रहा है कि बीते सालों की बात करें तो मुलायम सिंह यादव से लेकर अखिलेश यादव तक इसका विरोध करते हुए आए थे, लेकिन एकदम से क्या हो गया कि आखिरकार ये पूरा मुद्दा ही पलट दिया गया है और u-turn ले लिया अखिलेश यादव ने।
जी जी प्रद्युम्न बिल्कुल सही कह रहे हैं। इलेक्शन आ रहे हैं 2022 के, कहीं ना कहीं दलित समुदाय को साधने की कोशिश की जा रही है कि दलित समुदाय उनके पक्ष में आए और सत्ता में काबिज होने के लिए नई नई रणनीति बना रही है।
हम्म जी।
इलेक्शन भले ही अभी समय हो, लेकिन हर पार्टी एक कदम आगे बढ़कर तैयारियों में लगी है।
हम्म
उनका ये u-turn कोई नई बात नहीं है, ये सियासत है, सियासत में उतार चढ़ाव चलता रहता है, ऐसे कई u-turn आते हैं। और अखिलेश यादव और मुलायम सिंह यादव पहले से इसका विरोध कर रहे थे।
हम्म
आपने जैसे अभी बताया कि सड़कों पर इसका विरोध होता था, लेकिन जो ये इसका एक कहीं ना कहीं सियासी मायने भी सामने आ रहे हैं।
जी। हम्म
पचासी विधानसभा सीटें हैं अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों के लिए आरक्षित है, तो कहीं ना कहीं कुल जो तेईस फीसदी दलित मतदाता है तो उनकी महत्वपूर्ण भूमिका है इसमें।
जी। हम्म जी नहीं, बिल्कुल भूमिका तो अहम हो जाती है, लेकिन आप तक एक जानकारी और पहुंचा दें, अखिलेश यादव हमेशा यही कोशिश करते हैं, क्योंकि UP की अगर हम बात करते हैं तो दलित समाज को दो हिस्से में बांट दिया गया। एक हिस्सा आ जाता है जाटव समुदाय का और एक हिस्सा आ जाता है गैर जाटव समुदाय का।
हम्म
ऐसे में अगर जाटव समाज की बात करते हैं तो चौदह फीसदी उनकी वोट बैंक है, गैर जाटव समाज की बात करते हैं तो आठ फीसदी है।
हम्म
और अगर दो हज़ार उन्नीस के चुनाव की बात करते हैं तो ऐसे कई बीएसपी के नेता थे जो दिग्गज माने जाते थे, उन्होंने बीएसपी को छोड़ दिया था और सपा में वो शामिल हो गए थे।
जी
लेकिन अगर जिस तरीके से u-turn लिया गया है तो दो हज़ार बाईस की पूरी पूरी तैयारी अखिलेश यादव कर रहे हैं।
रणनीति तय हो गई है।
बीते समय की बात करें तो वो बीजेपी के लिए बोलते हैं कि हमें उनकी वैक्सीन पर भरोसा नहीं है, लेकिन अब इस तरीके के बयान उनके सामने आते हैं।
हम्म वैक्सीन पर आपने बताया ना, वैक्सीन पे भरोसा नहीं है। हाल ही में उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें उन्होंने कहा था कि बीजेपी द्वारा जो वैक्सीन है वो नहीं लगवाएंगे, सपा की सरकार आएगी और वो फ्री में वैक्सीन देगी। तो उनको कहीं ना कहीं ये उम्मीद है कि उनकी सरकार आने वाली है, 2022 में वो अपनी सरकार लाएंगे।
हम्म
और जैसा कि अभी का माहौल है, बीजेपी को हटाने के लिए हर पार्टी, वो कांग्रेस हो, अब तो आप भी शामिल हो गई है, सपा थी ही और बसपा, सब एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं, गठबंधन की बात हो रही है।
जी।
अब ऐसे में देखना होगा वैक्सीन तो उन्होंने एकदम साफ इनकार कर दिया कि वैक्सीन नहीं लगेगी।
हम्म
लेकिन जो इनका u-turn है ये सियासी मायनों में भी है। अब ये तो जनता पे निर्भर करता है कि क्या जनता समझदारी दिखाएगी या नहीं दिखाएगी, क्योंकि आज की जनता ज़्यादा समझदार हो गई है।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं जनता ज़रूर समझदार हो गई है, लेकिन ऐसे में MAYAWATI से जिनका मोह भंग हो चुका था, जाटव सम, जो जाटव समुदाय है उनको छोड़ के गैर जाटव समुदाय के लोग मोह भंग कर चुके हैं MAYAWATI से, तो उनको साधने की कोशिश भी अखिलेश यादव यहाँ पर करते हैं।
जी।
अगर बीती दिनों की बात करें तो अखिलेश यादव ने यह बयान दिया था कि हम वैक्सीन नहीं लगवाएंगे और जो हमारी अगर सरकार बनती है तो हम अपनी वैक्सीन लाएंगे, वो भी फ्री में दी जाएगी। तो यहाँ पर पूरी कोशिश दो हज़ार बाईस के लिए कर रहे हैं कि कैसे भी करके दो हज़ार बाईस में उनको कुर्सी चाहिए।
हम्म।
आप पार्टी का आप, आप पार्टी का आप जिक्र कर रही थी तो वो बोलती है कि दिल्ली मॉडल जिस तरीके से हमने किया वो ही हम उत्तर प्रदेश में करेंगे।
कुर्सी चाहिए।
ओवैसी भी अब बिहार में सीट जीतने के बाद उत्तर प्रदेश में यहां पर आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं बीजेपी को कड़ी टक्कर मिल सकती है।
हम्म। जी। बिल्कुल मिल सकती है। और रही बात ओवैसी की, तो कहीं ना कहीं मुस्लिम समुदाय के जो वोट काटने का काम करते हैं वो ओवैसी करते हैं और इससे कहीं ना कहीं बीजेपी को बहुत बड़ा फायदा होता है।
हम्म।
तो इसीलिए कि विपक्ष में कोई चेहरा नहीं है तो बीजेपी पूरी तरह से बहुमत में ही आएगी, सरकार बनाएगी।
हम्म, बिल्कुल, जिस तरीके से आपने जिक्र भी किया कि योगी आदित्यनाथ इस बात का जिक्र कर रहे हैं और ये बात सबको पता है कि विपक्ष में ऐसा कोई दिग्गज चेहरा नहीं है जो बीजेपी को टक्कर दे पाए, लेकिन कोशिश यहां पर लगातार जारी है। ओवैसी की बात करते हैं तो आप तक की जानकारी पहुंचा दें कि वो उत्तर प्रदेश में MAYAWATI से गठबंधन करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि DALIT समाज के लोग और मुस्लिम समाज के लोग ज्यादातर बीएसपी को वोट देते ही देते हैं। ऐसे में अगर गठबंधन होता है तो यहां पर मुस्लिम समाज के लोग भी ओवैसी को वोट देंगे।
हम्म।
अखिलेश यादव की बात करते हैं तो बीते आ, साल में यह भी देखा गया था जहां पर गठबंधन भी हुआ था, ऐसे में वो गठबंधन MAYAWATI और अखिलेश यादव का ज्यादा लंबे समय तक टिक नहीं पाया था। उसके बाद आरोप प्रत्यारोप का दौर यहां पर जारी हो गया था। लेकिन अब जिस तरीके से u-turn लिया गया है, सवाल सबसे बड़ा यह खड़ा होता है कि सिर्फ जब चुनाव आते हैं तो जनता को बेवकूफ बनाने के लिए इस तरीके के फैसले लिए जाते हैं और लुभाने का प्रयास पूरा किया जाता है, DALIT समीकरण को साधने की कोशिश पूरी की जाती है, लेकिन जनता समझ पाएगी क्या?
हम्म।
क्योंकि दो हज़ार बाईस नजदीक आते जा रहा है। ऐसे में कई तरीके के ऑफर यहां पर पार्टी देती है कि आरक्षण दिया जाएगा, नौकरी दी जाएंगी, लाइट पानी की सुविधा अच्छी कराई जाएगी, सड़क बनाई जाएगी, लेकिन जब वो पार्टी काबिज हो जाती है सत्ता में तो उसके बाद वो सारे जो भी निर्णय लेने की बात होती है वो उस पर पानी फिरता हुआ नजर आता है।
हम्म।
जिस तरीके से बारिश हो जाती है, सारी धूल हट जाती है, तो यहाँ पर तो वो कुछ दिखता ही नहीं है। धूल तो क्या, यहाँ पर कुछ भी हटने का नाम नहीं लेता, सिर्फ वादे किए जाते हैं, उसको फिर बेवकूफ पने से लोगों को भ्रमित करके।
जी।
क्योंकि अब यहाँ पे देखिए आप कि बीते साल की बात, बीते कई सालों की बात करें तो मुलायम सिंह यादव जो एक दिग्गज चेहरा रहे हैं वो भी इस आरक्षण का विरोध करते हुए नजर आए थे।
हम्म।
और मैंने आपको पहले भी बताया कि यहां पर जिस तरीके से सड़कों पर उतरकर हंगामा किया जाता था, लेकिन अब जब अपना फायदा दिख रहा है तो लोगों का सहारा लेकर आरक्षण का नाम देकर उनसे वोट वसूले जाएंगे।
जी प्रद्युम्न, कहीं ना कहीं राजनीति में हर दाव पे संभव है और लोग करते भी हैं।
हम्म।
राजनीति में सत्ता काबिज करने के लिए, अपनी सत्ता बनाने के लिए हर एड़ी चोटी का जोर लगाते हैं। वो राजनीति कहीं तक भी गिरा सकते हैं, कहीं तक भी उठा सकते हैं। रही बात आपने गठबंधन की की ओवैसी का जो गठबंधन है वो शिवपाल यादव, अखिलेश के चाचा जी जो है वो भी गठबंधन में आ रहे हैं, लेकिन गठबंधन की सरकार बनेगी या नहीं बनेगी, टिक पाएगी या नहीं टिक पाएगी, ये बड़ा सवाल है।
हम्म।
क्योंकि सपा के साथ कुछ दिन पहले जब पहले इलेक्शन हुए थे तो कांग्रेस का गठबंधन हुआ था, उसके बाद MAYAWATI और अखिलेश यादव के पार्टी का गठबंधन हुआ, लेकिन जब चुनाव हार जाते हैं या कुछ ऐसी बात होती है तो एक दूसरे पर जिम्मेदारी मतलब देते हैं कि गलत ठहराते हैं, ऐसा नहीं है इनके वजह से ऐसे हो गया, इनकी वजह से ऐसा हो गया। तो कहीं ना कहीं गठबंधन की सरकार टिक पाएगी या नहीं टिक पाएगी, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा।
क्योंकि ये जो मुद्दा हो रहा है ये काफ़ी सियासी रूप लेता जा रहा है।
हम्म।
लगातार आरक्षण की बात पहले भी होती हुई आई है, उसके लिए ट्रेनें भी रो, रोक दी जाती थी, बड़े-बड़े आंदोलन प्रदर्शन किए जाते थे, लेकिन अब आरक्षण पाने के लिए वो कोशिशें की जाती थी।
हम्म।
जब अब अखिलेश यादव इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि अगर हमारी सरकार बनती है तो पूरी कोशिश हम लोग ये करेंगे, तो लालच वो दिया जा रहा है।
हम्म।
तो ऐसे में जनता को लुभाने का प्रयास तो पूरा है, जनता जो DALIT समीकरण के लोग आ जाते हैं, ऐसे में उनको कोशिश पूरी यही है उनकी कि उनको अपना अपने साथ रखें, क्योंकि जितने भी यादव समुदाय के लोग हैं वो तो देते ही देते हैं वोट अखिलेश यादव को, मुस्लिम लोग भी देते हैं।
बिल्कुल। साधने का प्रयास कर रहे हैं। जी।
ऐसे में अब DALIT लोगों को भी जोड़ने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि MAYAWATI से उनका मोह भंग हो चुका है।
बिल्कुल।
करीब दो दर्जन नेता ऐसे हैं बसपा के जो अब सपा में शामिल हो चुके हैं। तो कहीं ना कहीं ये तो कहा जा सकता है कि जो मुस्लिम समुदाय के लोग को छोड़ के DALIT समुदाय के लोग जो बसपा को सपोर्ट करते थे, कहीं ना कहीं वो अब अखिलेश यादव को सपोर्ट करेंगे।
हम्म। कहीं ना कहीं आप सही कह रहे हैं, लेकिन जो राजनीति है वो हर वक्त करवट लेती है और जब इलेक्शन आते हैं तो ये जो विधायक नेता है वो पार्टी बदलने का इनका दौर चालू हो जाता है कि इस पार्टी में जाएंगे, लालच देते हैं कि इस पार्टी में आओगे तो ये मंत्री पद मिलेगा, ये विधायक ये पद मिलेगा, कैबिनेट में जगह मिलेगी। उसके चलते मंत्री और विधायक सब इधर-उधर पार्टी में बदलते रहते हैं।
हम्म।
लेकिन अब ये देखने वाली बात होगी कि आखिर आगे की रणनीति क्या है। इलेक्शन को भले ही कुछ समय बचा हो, लेकिन रणनीति पे काम कर रहे हैं। बीजेपी भी अपनी पूरी जोर लगा के आगे बढ़ रही है, आप पार्टी भी शामिल हो रही है। आप पार्टी का ये भी कहना है कि UP सरकार अभी तक बहुत नाकाम रही है, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो अपराध की बात करें, और दिल्ली जैसा जो मॉडल तैयार किया गया है वही UP में किया जाएगा।
हम्म। जी।
तो क्या बाकी जो पिछली सरकारें हैं वो सब फेल रही हैं इन सब में?
हम्म। बिल्कुल, क्योंकि अमित शाह ने एक बयान दिया था कि पूरी दुनिया से लड़ा हूं मुख्यमंत्री योगी को बनाने के लिए, तो ऐसे में इस बार भी कहा जा सकता है कि वो दुनिया से जरूर लड़ जाएंगे, चाहे कोई भी पार्टी आ जाए, क्योंकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को ही बनाना है उत्तर प्रदेश में उन्हें।
हम्म। बिल्कुल, अब ये तो जनता समझदार है, जनता समझ भी गई है कि जुमलों से काम नहीं होता है, काम दिखता है।
हम्म। हम्म।
तो वो काम दिखने के लिए ज़मीनी हकीकत पे काम होना भी चाहिए। लेकिन यहाँ पर क्या है, कागज़ों पे तो सारे काम होते हैं, लेकिन ज़मीनी हकीकत इतर ही दिखती है। ज़मीनी हकीकत में कोई काम नहीं होता है, वो चाहे आ, विकास की बात कर लीजिए, एजुकेशन की बात कर लीजिए, अपराध की बात कर लीजिए, दावा ठोकती है सरकारें जो भी आती हैं कि ये ग्राफ कम हो गया, ये ग्राफ कम हो गया, लेकिन ग्राफ कम नहीं होता है, अपराध वैसे ही होते हैं।
हम्म।
बस जब इलेक्शन आता है तब ये सरकार जागती है कि हाँ स्थिति को सुधारने की, कि बाकी जो बातें हैं वो जनता भूल जाए, लेकिन जनता अब इतनी बेवकूफ़ नहीं रही है आज के समय की।
स्थिति को सुधारने की कोशिश की जाती है। हम्म। अपराध जिस तरीके से आप जिक्र कर रही हैं तो कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश में वो मुख्य कारण रहते हैं सरकार की, की विफलता सामने लाने के लिए। लेकिन अगर हम बीते सालों की बात करें तो जब सपा की सरकार थी तो उसमें भी लगातार अपराध बढ़ रहे थे, लेकिन उसमें भी ये देखा गया था नेहा कि जिस तरीके से अपराध थामने की कोशिश पूरी की जा रही थी लेकिन फिर भी विफल साबित हो रहे थे।
हम्म।
लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि लोग इस बात को क्यों नहीं समझते हैं कि जब चुनाव नज़दीक आ रहे होते हैं तो कई तरीके के वादे किए जाते हैं और इस बात से लोग भली भांति वाकिफ भी हो चुके हैं कि जब चुनाव आता है तो बहुत लालच देते हैं, लेकिन जब चुनाव बीत जाता है, पार्टी बन जाती है, सरकार बन जाती है, तो उन पर कोई भी काम नहीं होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो फिर लोग इस बात को समझते क्यों नहीं है? क्या आरक्षण पाने के लिए 2022 में सपा को वोट दिया जाएगा?
कहीं ना कहीं ये बड़ा सवाल है कि जनता समझदारी क्यों नहीं दिखाती है। उनको लगता है एक टाइम में बहुत बड़ी सरकार चल गई, वो सपा की रही हो या बीएसपी की रही हो या अब बीजेपी की है, तो बहुत दिनों तक चल गई, क्या काम हुआ क्या क्या काम नहीं हुआ जनता सब जानती है।
हम्म।
उसके मद्देनज़र वो एक बार ही रिप्लेस करती है एक चेहरा कि अब बहुत टाइम बीजेपी की सरकार रही, क्या काम हुआ, अब सपा की सरकार वापस आएगी।
जी। हम्म। लेकिन नेहा, दलित समाज पर ज़्यादा फोकस किया जाता है क्योंकि अगर बीजेपी की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं दलित समाज उनसे नाराज़ रहता है, पिछड़े वर्ग में रहते हैं वो लोग, उन पर सब सुख सुविधा नहीं पहुंच पाती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अखिलेश यादव का पूरा जो उनकी सोच चल रही है वो यही चल रही है कि मुस्लिम तो वोट देंगे ही, ऐसे में दलित समाज को लुभाने का पूरा प्रयास है।
पूरा फोकस है, हाँ। हम्म।
और जब दलित समाज को बीजेपी से कुछ नहीं मिल पा रहा है तो कहीं ना कहीं वो उनकी तरफ आकर्षित तो हो ही जाएंगे।
हम्म। हम्म। जब उत्तर प्रदेश में MAYAWATI की सरकार थी और MAYAWATI मुख्यमंत्री थी तब ये प्रमोशन में आरक्षण लागू किया गया था, लेकिन 2011 में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इसको रद्द कर दिया था।
जी।
और जब अखिलेश की सरकार आई तो जितने भी प्रमोशन किए गए थे उनको सबको रिवर्ट कर दिया गया था। और MAYAWATI ये आदेश के बाद भी इन ये प्रमोशन का सिलसिला जारी था।
हम्म। UP में दलित समाज को पूरा लुभाने का प्रयास यहाँ पर किया जाता है। उसके लिए तमाम तरीके के हथकंडे भी अपनाए जाते हैं, चाहे वो आरक्षण देने की बात हो, नौकरी देने की बात हो, अच्छा घर देने की बात हो। लेकिन दलित समाज के लोगों को यह भी समझना चाहिए कि दस मिनट के लालच के चक्कर में वो ऐसी सरकार ना बना दें कि कहीं ना कहीं बाद में उनको पछतावा हो।
हम्म।
अगर हम बसपा की बात करते हैं तो MAYAWATI ने दलित समाज के लिए वाकई में बहुत कुछ किया था। सपा की बात करते हैं तो सिर्फ जुमले मिलते हैं, बीजेपी की बात करते हैं तो दलित समाज के लिए कुछ हो नहीं पाता है।
हम्म।
ऐसे में अखिलेश यादव u-turn ले रहे हैं और मैंने आपको पहले भी बताया, जहां आरक्षण बचाओ संघर्ष समिति अखिलेश यादव से मिली है, उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि आप संसद में इस बात को रखें और प्रस्ताव रखे हैं कि इस पर कार्रवाई होनी चाहिए।
हम्म।
तो अखिलेश यादव ने उनको पूरा अपना सहयोग दिया और कहा है कि ये बात रखी जाएगी और इस पर निर्णय भी जल्द से जल्द लिया जाएगा। तो सबसे बड़ा सवाल यह है कि सिर्फ कुर्सी पाने के लिए आप u-turn इस तरीके से मार देते हैं, चाहे आपकी कोई भी बात हो, पहले आप उसका विरोध करते थे, लेकिन जब आपको अब लालच दिख रहा है कि भाई हमको इस चीज़ से फायदा हो सकता है, क्योंकि DALIT समाज के लोगों को काफ़ी पिछड़े वर्ग में रखा जाता है, उन तक सब सुख सुविधा नहीं पहुंच पाती है, तो उनको भी ये चीज़, DALIT समाज को भी ये चीज़ लगती है कि अगर यादव सरकार बनती है तो कहीं ना कहीं हमको आरक्षण मिलेगा, नौकरियां मिलेंगी, हमारे बच्चों का जो आगे का भविष्य है वो अच्छा हो पाएगा।
हम्म। सुविधा नहीं पहुंचती हैं। प्रद्युम्न, जैसे आरक्षण बहुत बड़ा मुद्दा है और अभी से नहीं बहुत समय से चलता आ रहा है।
हम्म हम्म
और रही बात सपा सरकार के लालच देने की, तो जिस तरह से अभी इस समय के हालात हैं, रोजगार को लेकर लोग परेशान हैं और बाकी चीज़ों को लेकर, तो कहीं ना कहीं इनकी ये रणनीति कहीं ना कहीं रंग ला सकती है, क्योंकि DALIT समुदाय को हमेशा पिछड़ा वर्ग और ऐसे करके उनके लिए सुविधाएं की बात होती है वो उतनी नहीं दी जाती हैं।
हम्म
लेकिन एक कहीं ना कहीं ये बात भी सामने आती है कि एक जनरल कैटेगरी का लड़का या लड़की वो एग्जामिनेशन जब देता है, एग्जाम देता है और उसके लिए पासिंग मार्क तीस होते हैं, तो जो DALIT समुदाय का होता है उसका कहीं ना कहीं पंद्रह पंद्रह नंबर पासिंग मार्क होते हैं।
जी हम्म हम्म बिल्कुल हम्म बिल्कुल नेहा, जिस तरीके से आप जिक्र कर रहे हैं कि जो जनरल कैटेगरी के लोग होते हैं उनको 30 नंबर कम से कम लाने होते हैं, DALIT समुदाय के लोगों की बात करते हैं तो उनको 15 नंबर पर ही पास कर दिया जाता है।
ये भी बड़ा सवाल उठता है कि हम्म।
तो कहीं ना कहीं ये जो अंतर है ये बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है।
हम्म।
ऐसे में जनरल लोग जो हैं वो टैलेंटेड भी हैं तो उनको मौका नहीं मिल पाता है, तो आरक्षण देना तो बिल्कुल गलत हो जाता है।
मौका नहीं मिलता है।
अगर आपके अंदर टैलेंट है तो आप आगे आइए और एग्जाम क्लियर कीजिए, चाहे वो नौकरी की बात हो चाहे किसी की भी बात हो।
आरक्षण के चलते बहुत सारे टैलेंटेड लोगों को प्रतिभाएं वो पीछे रह जाती हैं और इन्होंने जो u-turn लिया है कि राजनीति में कदम रखने के लिए, ये राजनीति में सत्ता हासिल करने के लिए ये जो कदम है, ये तो कितना महत्वपूर्ण साबित होगा ये आने वाला वक्त ही बताएगा।
बिल्कुल। हम्म हम्म बिल्कुल, फायदा तो कहीं ना कहीं उठाया जा रहा है, लेकिन सबसे बड़ी बात तो यह है कि अखिलेश यादव ने अब u-turn ले लिया है। पूरी कोशिश उनकी यही है कि DALIT समुदाय के लोगों को यहाँ पर साधने का प्रयास उनका यहाँ पर लगातार जारी है।
प्रयास किया जा रहा है।
लेकिन अब देखने वाली बात यह हो जाएगी कि आने वाले सालों में, क्योंकि ज्यादा टाइम नहीं बचा है 2022 में विधानसभा चुनाव होने हैं, ऐसे में जनता इस बात को समझेगी या नहीं समझेगी, क्योंकि लगातार चाहे कोई भी पार्टी रही हो वो इस तरीके के वायदे करती है लेकिन उन पर खरी नहीं उतरती है।
जी।
तो इस बार यह जरूर देखने वाली बात हो जाएगी कि आखिरकार जनता अपना जिस तरीके से पहले का जो समय उन्होंने व्यतीत किया है जुमलों में, वादों में, उससे उन्होंने एक एक्सपीरियंस लिया, लेकिन अब फिर से वही दौर शुरू होने वाला है, 2022 आने वाला है। देखने वाली बात यह रहेगी कि जनता इस बात को समझ पाएगी या नहीं। फिलहाल इस खास पेशकश में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NewZ World India के साथ। नमस्कार।